चलिए दोस्तों, स्वागत है आप सभी का World Affairs चैनल पर। स्टार्ट करते हैं अपने आज के करंट अफेयर डेली बेसिस पे। यहाँ पर आप पढ़ सकते हैं point organisation special day MCQ day news of the day PYQs। आप मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करें aman sir wifistudy, थोड़ा आपको इस वीडियो का पीडीएफ अवेलेबल हो सके। रेगुलर सिक्स एम पर वीडियो आती है। पहला करंट अफेयर, मंगलयान मिशन जो है वो अब ओवर कर दिया गया है। इसका डाटा जो है इसरो के द्वारा दिया गया है, इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा कंफर्म किया गया कि जो मार्स ऑर्बिटर क्राफ्ट है इसका कम्युनिकेशन जो है वो लॉस्ट हो चुका है और ये नॉन रिकवरेबल है। इस वजह से मंगलयान मिशन को जो है अब बंद कर दिया गया है। देखिए यहाँ पे अचीवमेंट ये है कि मंगल मार्स मिशन जो है सिर्फ और सिर्फ जो है छः महीने के लाइफ स्पेन के लिए जो है डेमोन्स्ट्रेटर के रूप में भेजा गया था। हालांकि इस मार्स ऑर्बिटर मिशन ने जो है पूरे आठ साल कवर करे हैं मार्टिन ऑर्बिट के, मार्स के ऑर्बिट के चारों ओर। तो एक अचीवमेंट है। बाकी इसकी डिटेल पढ़ने से पहले एक क्वेश्चन, हुमायूं टॉम कहाँ पे लोकेटेड है, आंसर कमेंट बॉक्स में दीजिएगा। तो आपके मार्स ऑर्बिटर मिशन के बारे में और डाटा जान लेते हैं। देखिए 450 करोड़ की लागत से इसे बनाया गया। इसे ऑनबोर्ड PSLV C25 के द्वारा 5 नवंबर 2013 में किया गया। एमओएम का ये जो मिशन है, इसको एमओएम को जो मार्स ऑर्बिट में जो है इंसर्ट किया गया था सितंबर 2014 में पहली बार किया गया था और ये पहली अटैम्प्ट में हो गया था। मंगलयान अगर मिशन देखा जाए तो इंडिया का फर्स्ट इंटरप्लानिटरी मिशन था। इवन जो फर्स्ट एशियन कंट्री थी जिसने मिशन को जो है कंप्लीट किया और दुनिया में फोर्थ कंट्री, क्योंकि इससे पहले रशिया रोस्कॉम्स और नासा और यूरोपियन स्पेस एजेंसी ही इसे अचीव कर पाया था। उसके बाद फोर्थ नंबर पे इंडिया रहा। चाइना ने इवन इस चीज़ को रेफर किया कि मंगलयान जो है प्राइड ऑफ एशिया उस समय में, तो ये अचीवमेंट थी। आज के समय में मंगलयान का एक और मिशन आने वाला है मोम टू, ठीक है, लेकिन अभी उसको इतनी प्रायोरिटी नहीं दी जा रही। गगनयान, चंद्रयान थ्री, आदित्य एल वन इंस जैसे प्रोजेक्ट्स को ज़्यादा प्रायोरिटी दी जा रही है। चलिए एक और current affair, 75 new digital banking units जो हैं इंडिया में सेटअप किए जा रहे हैं। तो ये एक अनाउंसमेंट थी पहले बजट स्पीच में, अभी अभी का जो बजट आया था फाइनेंस मिनिस्टर के द्वारा कि इंडिया में 75 जो है डिजिटल बैंकिंग यूनिट्स जो हैं 75 डिस्ट्रिक्ट में 75 वर्षों के इंडिपेंडेंस के अचीवमेंट पे जो है लगाए जाएंगे, बनाए जाएंगे, सेटअप किए जाएंगे। तो अब उसी को जो है इनोग्रेट किया गया है, ठीक है, 75 डिस्ट्रिक्ट में, लेटेस्ट है। और एक और क्वेश्चन आप सभी के सामने, South Asian free trade agreement में कौन सा इनमें से देश नहीं आता? आंसर कमेंट बॉक्स से दीजिएगा। चलिए इसके बारे में जानते हैं, what is digital banking unit. देखिए स्पेशलाइज्ड जो बिजनेस यूनिट होंगी जो कि कमर्शियल बैंक के द्वारा, शेड्यूल कमर्शियल बैंक के द्वारा सेटअप की जाएंगी। इसमें मिनिमम डिजिटल इंफ्रास्ट्रक्चर सेटअप किया जाएगा सो that कि आम लोगों को जो है फाइनेंशियल सर्विसेज जो है, डिजिटल सर्विसेज जो है मिल पाए at the self service mode any time, कभी भी इनके 75 डिस्ट्रिक्ट में। तो इसमें डेफिनेटली यूनियन टेरिटरी स्टेट जो हैं उन सभी को बैंकिंग सर्विसेज ईजिली मिल पाएंगे। उसके अलावा इंडिया में कुछ और भी फाइनेंशियल इंक्लूजन के और भी प्रोजेक्ट चल रहे हैं, जैसे प्रधानमंत्री जनधन अकाउंट स्टार्ट हुआ, यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस स्टार्ट हुआ, डायरेक्ट बैंक ट्रांसफ़र स्टार्ट हुआ, फिनटेक स्टार्ट हुआ। तो ये सब चीज़ें स्टार्ट हुई हैं। पहला करंट अफेयर आज का।
हाल फिलहाल में 500 डॉक्टर जो हैं इन्होंने माइग्रेट किया है इकोनॉमिक क्राइसिस की वजह से, कौन से देश से? तो श्रीलंका में बहुत बड़े इकोनॉमिक क्राइसिस चल रहे हैं, तो उसकी वजह से जो है 500 के आसपास डॉक्टर ने इकोनॉमिक क्राइसिस की वजह से माइग्रेट किया है। इससे पहले 800 डॉक्टर पहले ही माइग्रेट कर चुके हैं। आयरलैंड का श्रीलंका के न्यूज़पेपर है जिसके द्वारा ये डाटा दिया गया। Even government medical officer association जो है श्रीलंका का, उसके डॉक्टर हरिता लुथिक जो सेक्रेटरी हैं वहाँ के, ठीक है, जीएमएओ के, उनके द्वारा लास्ट जनवरी टू अगस्त के बीच का डाटा भी दिया गया था कि किस तरीके से माइग्रेशन हो रहा है, और कंसर्न भी किया गया था गवर्नमेंट को, लेकिन गवर्नमेंट ने अभी तक कुछ किया नहीं। इससे बहुत बड़ा इशू क्रिएट हो सकता है जब डॉक्टर्स माइग्रेट करते हैं किस देश से। एक और current affair, senior diplomat Prakash Chandra कहाँ के नेक्स्ट एम्बेसडर घोषित किए गए? अरिट्रिया। इसके अलावा next high commissioner to Canada India की तरफ से कौन होंगे? संजय वर्मा जी। एक और करंट अफेयर देखिए, देखिए हमारे भारत में प्रवासी भारतीय दिवस मनाया जाता है, तो सेवनटीन प्रवासी भारतीय दिवस जनवरी बीस तेईस का कहाँ पे ऑर्गेनाइज किया जाएगा? तो इसे इंदौर में ऑर्गेनाइज किया जाएगा। तो सेवनटीन प्रवासी भारतीय दिवस नेक्स्ट जनवरी जो है इंदौर में होने वाला है। इसका announcement ministry of external affairs के जो स्पोक्स पर्सन है अरिंदम बागची, इनके द्वारा किया गया। इनके प्रेजेंस में और मध्य प्रदेश के चीफ सेक्रेटरी जो हैं इकबाल सिंह, इनकी प्रेजेंस में मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग साइन किया गया है इंदौर में इसे ऑर्गेनाइज करने के लिए। नौ जनवरी को ऑब्जर्व किया जाता है। कंट्रीब्यूशन इंडिया के डिस्पोरा का हमारे भारत के डेवलपमेंट के लिए बहुत ज़्यादा है, उसी को रिकॉग्नाइज किया जाता है। उन्नीस सौ पंद्रह में महात्मा गांधी जी नौ जनवरी को पहली बारी साउथ अफ्रीका से इंडिया वापस लौटे थे, इसलिए इसे प्रवासी भारतीय दिवस कहा जाता है। चलिए एक और current affair, Hyderabad liberation day celebrate किया गया हाल फिलहाल में, किसने इनॉग्रेट किया इसे? अमित शाह जी के द्वारा। Coastal clean up day campaign किसके द्वारा लॉन्च की गई? इंडियन कोस्ट गार्ड के द्वारा। एक और करंट अफेयर देखिए, सिक्स नेशनल वुमेन मैराथन बीस बाईस जो है रिसेंटली कहाँ पे ऑर्गेनाइज किया गया है? तो ये जो इवेंट है रिसेंटली कहाँ पे ऑर्गेनाइज किया गया है, ध्यान रखिएगा ये जो है मध्य प्रदेश में ऑर्गेनाइज किया गया है। तो ग्वालियर की लोकेशन है, ठीक है, मध्य प्रदेश में। अब ये किनके नाम पे ओकेजन है इसका एक famous one nought three birth anniversary Rajmata Vijayaraje Scindia जो हैं उनकी जो है ऑर्गेनाइज की गई। इसी पे वुमेन एम्पावरमेंट को इंक्रीज करने के लिए, गर्ल्स सेव सेव गर्ल चाइल्ड के कैंपेन को प्रमोट करने के लिए ग्वालियर मध्य प्रदेश में इसे ऑर्गेनाइज किया गया। कंपटीशन में जूनियर और सीनियर कैटेगरीज थी। इसको इनॉग्रेट करने के लिए union civil aviation and steel minister हैं सिंधिया जी, वो प्रेजेंट थे। उसके अलावा राज सिंधिया भी जो है इसमें प्रेजेंट थी। तो एक बड़ा इवेंट था। एक और करंट अफेयर देखिएगा, लाडली लक्ष्मी योजना टू पॉइंट ज़ीरो कौन सी स्टेट के चीफ मिनिस्टर ने लॉन्च करी? तो ये भी मध्य प्रदेश इस क्वेश्चन का आंसर है। Who has become the third fastest Indian female sprinter in 200 metre race? तो धन लक्ष्मी जो हैं ये अभी रिकॉर्ड बना चुकी हैं इसका। तो एक और क्वेश्चन देखिए, आपका एक और क्वेश्चन, अब्दुल लतीफ़ राशिद जो हैं नए प्रेसिडेंट बनाए गए हैं कौन से देश के? तो ये जो हैं इराक के प्रेसिडेंट बनाए गए हैं, ठीक है। ये लॉ मेकर्स के द्वारा हाल फिलहाल में खुर्दिश पॉलिटिशियन अब्दुल लतीफ़ रशीद जो है इनको नया प्रेसिडेंट घोषित किया गया है इराक का, ठीक है। इतने सालों से यहाँ पे जो है डेडलॉक चल रहा था, अब ये रिप्लेस करेंगे बहरम सलेह को, जो इससे पहले प्रेसिडेंट थे इराक के, वो थे बहरम सलेह। 160 वोट की कास्टिंग जो है इनको फेव, इनके फेवर में की, बाकी जो है बहरम सलेह पहले भी थे और अभी भी ये वोटिंग में खड़े हुए थे, लेकिन 99 वोट्स की वजह से ये हार गए। तो ये एक जो है अनाउंसमेंट है, नॉमिनेशन ध्यान रखिएगा, ठीक है। बंदारू विल्सन बाबू जो है रिसेंटली ब्रांड जो एम्बेसडर बनाए गए हैं कौन से देश के लिए? मेडागास्कर के लिए। उसके अलावा सेंट्रल विजिलेंस कमीशन कौन घोषित किए गए? सुरेंद्र पटेल जी। एक और करंट अफेयर देखिएगा, बहुत फेमस एक्टर थे जिन्होंने एक हैरी पॉटर की जो सीरीज़ है हॉलीवुड सीरीज़ में, उसमें रोल भी प्ले किया था रुबिश हैग्रिड का, ये फेमस। तो ये क्या नाम था इनका? तो आंसर है इस क्वेश्चन का कि ये एक्टर रॉबिस कॉल्ट्रन है, ठीक है, आप इमेज देख सकते हैं। तो एक्टर रॉबिस कॉल्ट्रन जो हैं इनका हाल फिलहाल में निधन हुआ है, ठीक है। ये इन्होंने रूबिस हैग्रिड के नाम का एक कैरेक्टर प्ले कर रखा है हॉलीवुड की ऑलमोस्ट सभी सीरीज़ में। अभी इनका निधन हुआ है सेवेंटी टू की एज में, ठीक है। तो फेमस परफॉर्मेंस इनकी रही है, है ना, ये इस सीरीज़ में, इंडस्ट्री में। इनका जन्म जो है वो 30 मार्च 1950 जो है स्कॉटलैंड में हुआ था। उसके बाद इन्होंने जो है मूवीज़ एंड इन सब में जो है पार्टिसिपेट करना स्टार्ट कर दिया। फेमस संतूर प्लेयर जो है जिनका निधन हुआ है तो भजन सोपोरी हैं, बहुत famous. Jammu Kashmir national panther party के एक चीफ थे भीम सिंह, इनका हाल फिलहाल में निधन हुआ है। चलिए, कल एक सवाल पूछा गया था फर्स्ट इंडिपेंडेंट इंडिया के जो व्यक्ति जिन्होंने यूनियन बजट प्रेजेंट किया था, तो आंसर है इस क्वेश्चन का, ठीक है, three. The answer is R K Chattai, और uh, ये चहर के द्वारा बिल्कुल सही आंसर दिया गया, बाकी सारे भी। आज का सवाल के टू जो है कौन सी रेंज में आता है, इस क्वेश्चन का आंसर बताइएगा, के टू कौन सी रेंज में आता है। तो कमेंट बॉक्स पे दीजिए आंसर। टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करें aman sir wifi study PDF के लिए। आ, मेरे हिसाब से आप सब्सक्रिप्शन लेके पढ़ें, ज़्यादा बेटर रहता है। अगर आपको एक अनलिमिटेड तैयारी करनी है, अगर आप सिलेक्शन लेना चाहते हैं तो अनलिमिटेड तैयारी चाहिए, सभी टीचर्स चाहिए, सारे सब्जेक्ट चाहिए, सब कुछ कवर होना चाहिए, वो आपको लाइव अमन पे अवेलेबल होगा। और आज आपको एक ऑफर भी अवेलेबल रहेगा, ठीक है, जिसमें आपको डिस्काउंट मिलेंगे। तो आप डिस्काउंट के लिए डायरेक्टली इस कोड को लगा के देखना, आपके ऑटोमेटिकली बहुत कम प्राइस हो जाएंगे लाइव अमन से। आज अगर आप यूटिलाइज़ कर रहे हैं, प्रोसीड टू पे करिए, कोड लगा के लाइव अमन यहाँ पे, ठीक है। किसी भी कोर्स को आप लाइव अमन से एक्सेस करिए। बाकी सेशन को लाइक करिए, शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। Thanks lot for watching.